दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे dao Maker के डाओ टोकन के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 1.37 से ऊपर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा ब्रेकआउट, एक अच्छा क्विक पंप रिसेंटली इसकी प्राइस में देखने को मिल रहा है और कल से अभी तक ऑलमोस्ट इसकी प्राइस में 60% से ज़्यादा का क्विक पंप देखने को मिला है और अपने बॉटम से अभी तक इस कॉइन ने 80% से ज़्यादा की रिकवरी की है। करंटली 1.35 से ऊपर ट्रेड कर रहा है। आपने अगर इस कॉइन में एंट्री ली है तो आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे, as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नजरें बनाए रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर उनको proper guidance, proper strategy share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो क्रिप्टो में अपना पैसा लूज नहीं करना चाहते, अच्छा प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 1.39 यूएसडी के अराउंड अभी करंटली कॉइन ट्रेड कर रहा है। 15 मिनट का चार्ट ओपन है। एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला और प्राइस में फ्लक्चुएशन भी है, बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी भी देखने को मिल रही है। अभी अगर डेली का चार्ट ओपन करें तो यहाँ पर अभी पिछले दो दिन में ही इस कॉइन में रिकवरी देखने को मिली, इससे पहले ज़्यादा इसकी प्राइस में मूवमेंट नहीं देखने को मिला। 0.78 वाला लो इसने बनाया था, रिसेंट जो बॉटम है 0.78 वाला ट्राई किया था और वहाँ से इससे पहले एक बार यहाँ पर 1.14 वाला ट्राई एरिया इसने ट्राई किया था, उसके बाद वापस प्राइस वहीं चली गई थी और अभी जो ब्रेकआउट हो रहा है उसके में साथ साथ वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है। वो जो इससे पहले वाला ब्रेकआउट था उसमें इतना वॉल्यूम हमें देखने को नहीं मिला था, लेकिन अभी जो ब्रेकआउट है इसको वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है, यानी कि ये एक एरिया को मेंटेन भी करेगा जो इसका सपोर्ट एरिया है। उस टाइम पर अगर सपोर्ट एरिया की बात करें, अभी जहां से ब्रेकआउट हुआ है वहां पर 0.92 वाला इसको सपोर्ट एरिया देखने को मिल रहा है, जिस जिससे ऊपर इसकी डेली क्लोजिंग हुई थी। कल की जो डेली क्लोजिंग हुई है वो 0.92 से ऊपर देखने को मिली। और ऊपर की तरफ अगर रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो 1.1 यूएसडी वाला इसको रेजिस्टेंस एरिया फेस करने को मिल रहा था, जहां पर इसने एक अच्छा ब्रेकआउट लिया, एक अच्छे वॉल्यूम के साथ 1.1 यूएसडी वाले एरिया को इसने ब्रेक किया और उसके बाद 1.3 यूएसडी वाले एरिया को भी ब्रेक किया है और अभी ऊपर की तरफ 1.3 से ऊपर ट्रेड कर रहा है और 1.55 वाला एरिया इसको नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया है, तो उसको भी हो सकता है ये ट्राई कर सकता है। अब आपके लिए टारगेट्स की बात करते हैं जिन लोगों ने इस कॉइन में एंट्री ली है। तो पहले तो हम बात करते हैं dao Maker जो टोकन है उसकी प्राइस में इतना फ्लक्चुएशन मूवमेंट अभी क्यों देखने को मिल रहा है। सारे कॉइन्स में डंप है, बीटीसी में अच्छा करेक्शन देखने को मिल रहा है, दूसरे कॉइन्स में डंप है, लेकिन डाओ टोकन में जो मूवमेंट है उसका रीजन है कि जो dao Maker की एनिवर्सरी कैंपेन ये स्टार्ट कर रहे हैं, इनकी एनिवर्सरी कैंपेन में बहुत सारी चीज़ें ये कर रहे हैं जिसमें reducing the circulating supply, circulating supply जो है उसको रिड्यूस कर रहे हैं। इसके अलावा भाई बहुत सारी चीज़ें ये कर रहे हैं। इस वजह से ये जो अनाउंसमेंट हुआ है ये टू आवर एगो ही हमें देखने को मिला और उस अनाउंसमेंट के बाद इसमें एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला। तो इस ब्रेकआउट की वजह से वजह जो है ये इनका जो अनाउंसमेंट है dao Maker एनिवर्सरी कैंपेन ये देखने को मिल रहा है।
अब आपने इस कॉइन को अगर वन यूएसडीटी से नीचे भी बाई किया, रिसेंट वाले एरिया पर बाई किया है, तो आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट अभी थर्टी, थर्टी फाइव परसेंट या फोर्टी परसेंट तक का भी देखने को मिल रहा होगा। तो जो जिन लोगों ने ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री ली है, जो क्विक प्रॉफिट अर्न करने के पर्सपेक्टिव से जिन लोगों ने एंट्री ली है, करेंटली अगर मार्केट की सिचुएशन देखें तो थोड़ा सा करेक्शन है और अभी यहाँ पर मंथली क्लोजिंग भी होनी है और फर्स्ट फरवरी, फर्स्ट और सेकंड फरवरी को एफ ओ एम सी की मीटिंग होनी है, जिसमें फेडरल रिजर्व जो है वो यहाँ पर इंटरेस्ट रेट बढ़ाने वाला है। और जैसे ही ये न्यूज़ निकल के आई, मार्केट में डंप देखने को मिला, तो हमें उस न्यूज़ का फ़ायदा उठाना है जो फेडरल रिजर्व यहाँ पर इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगा, उसका फ़ायदा उठाना है। यहाँ से हमारे कॉइन में प्रॉफिट हो रहा है, यहाँ से हम प्रॉपर एरिया पर सेल आउट करेंगे, एग्जिट होंगे और फिर नीचे वाले लेवल पर अभी एक दो दिन में अच्छे कॉइन्स जिनमें ब्रेकआउट्स हुए हैं और जिनमें ब्रेकआउट नहीं भी हुआ है, नॉर्मल मूवमेंट हुआ है, सभी कॉइन्स में लगभग एक अच्छा लेवल हमें मिल जाएगा और वहाँ पर मैं आपको एक दो दिन में अच्छे कॉइन शेयर करूँगा। तो आपको यहाँ पर वन पॉइंट फोर यू एस डी पर सेल आउट करना है। इस कॉइन में वन पॉइंट फोर वाले एरिया को इसने दो तीन बार अभी ट्राई किया है, वापस ट्राई कर लेगा। 1.4 पर सेल आउट करना है अपना 70% पार्ट जो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव वाले हैं वो, और 1.5 यूएसडी पर सेल आउट करना है 30% पार्ट। इस टाइप से 70-30 के रेशो में आपको सेल आउट करके एग्जिट हो जाना है। आपको यहाँ पर जिन लोगों ने भी ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री ली है वो यहाँ पर सेल लिमिट ज़रूर लगा दे। प्राइस जब भी जाती है 1.54 पर तो अभी ये ट्रेड कर ही रहा है, जब हो सकता है जब आप वीडियो वॉच करें और भी ऊपर वाले लेवल पर ये ट्राई करें या फिर नीचे वाले लेवल पर अगर ट्रेड करता है जब आप वीडियो वॉच करें तो 1.4 की आपको सेल लिमिट लगा देनी है। Coindcx एक्सचेंज अगर आप यूज़ करते हैं उसमें सेल लिमिट का ऑप्शन है, नहीं करते हैं तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, यहाँ से अगर आप डाउनलोड करेंगे आपको साइन अप बोनस भी मिलेगा और रेफरल करके अच्छा आप बोनस अर्न कर सकते हैं। और सेकंड आपके लिए टारगेट रहेगा 1.5, जहां पर आपको 30% पार्ट सेल आउट करना है, उसकी भी आपको सेल लिमिट लगा देनी है। इसके अलावा जो शॉर्ट टर्म में ट्रेड कर रहे हैं, जो मंथली बेस पर एक अच्छा टारगेट सेट करके चलते हैं 50 टू 60%, 70% तक का, तो अगर आपने 90 सेंट या 1 यूएसडीटी से नीचे बाई किया है तो अभी तो आपको 35% का प्रॉफिट देखने को मिला होगा। आपको जो शॉर्ट टर्म वाले हैं उनको सेल आउट करना 1.6 यूएसडी पर। अभी आपने 2-3 दिन हुए बाई की, अगर आज उस एरिया को ट्राई नहीं भी करता है तो जब 4 से दिन बाद नेक्स्ट जो मूवमेंट होगा उसमें ट्राई कर लेंगे। हालांकि चांसेस हैं अभी जो ब्रेकआउट हुआ है इस ब्रेकआउट में ये स्टेबिलिटी भी मेंटेन करेगा और ये आ, वो जो पहले वाला ब्रेकआउट है इस टाइप का ब्रेकआउट नहीं है कि पंप हुआ और डंप देखने को मिला, नहीं, यहाँ पर जो है इसको वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है और जो वॉल्यूम में जो सपोर्ट देखने को मिल रहा है इस ये स्टेबिलिटी भी मेंटेन करेगा इस एरिया पर। अरे क्या हो रहा है, डेली का चार्ट ओपन करना है, डेली का चार्ट ओपन क्यों नहीं हो रहा?
एक मिनट, यहाँ पर यहाँ पर अगर देखें तो पहले जो ब्रेकआउट हुआ था ये वाला ब्रेकआउट, इस ब्रेकआउट में वॉल्यूम इसके साथ नहीं था और वॉल्यूम अगर साथ नहीं देता है तो वो अप ट्रेंड जो है वो फेक ब्रेकआउट देखने को मिलता है, उसमें फिर डंप देखने को मिलता है। और यहाँ पर अगर देखें तो ये जो ब्रेकआउट है ये सपोर्टेड बाय वॉल्यूम है और इसमें एक अच्छे लेवल को ये मेंटेन भी करेगा। अगर डेली क्लोजिंग अभी 1.3 से ऊपर होती है तो हो सकता है प्राइस 1.22 तक आ जाए दो चार दिनों में, लेकिन वापस मूवमेंट जो देखने को मिलेगा उसमें 1.6 को ट्राई कर लेगा। तो उसके लिए कोई आप बेफिक्र रहिए, आपको ज़्यादा घबराने वाली ज़रूरत बात नहीं है। यहाँ पर आपके 1.6 वाले लेवल को ये चांसेस है कि नाइट में ही क्रॉस कर जाएगा और नहीं करता है तो फिर हम हम दो से चार दिन वाले के बाद जो ब्रेकआउट होगा उसमें इस कॉइन की जो प्राइस 1.6 से ऊपर वाले लेवल को ट्राई करता हुआ दिख जाएगा। तो आपको सेल लिमिट लगा देनी बस शॉर्ट टर्म वाले जो हैं, और जो लॉन्ग टर्म में होल्ड करना चाहते हैं उनको भी आने वाले दिनों में एक अच्छा प्रॉफिट ये कॉइन देकर जाएगा। लॉन्ग टर्म में भी आप इस कॉइन के अगर टारगेट की बात करें, फाइव टू सिक्स मंथ की बात करें तो फोर यूएसडीटी से ऊपर आपको ट्रेड करता हुआ दिख जाएगा। एंड ऑफ 2023 तक आपको ये coin five to six USDT तक देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा जिन लोगों ने एंट्री नहीं ली है अभी आपको इस कॉइन में एंट्री नहीं लेनी है, क्योंकि ऊपर वाले लेवल पर आप बाय करेंगे तो फिर आप लॉस में आपको लॉस देखने को मिलेगा। तो अभी आपको वेट करना है। दूसरे कॉइन में आ, हम आपको आ, आ, कल या फिर परसों एक दो दिन में आपको अच्छे लेवल पर अच्छे कॉइन शेयर करेंगे। आपके पास अगर आपका अमाउंट है, कैपिटल है आपके पास वॉलेट में, तो अभी आपको इस कॉइन में एंट्री लेकर रिस्क नहीं लेना है। और अगर आपको आप रिस्क लेना चाहते हैं, आपका एनालिसिस बोलता है कि नहीं हम तो यहाँ पर बाई करके प्रॉफिट जनरेट कर लेंगे, तो वो एक अलग चीज़ है। इसके अलावा जो नए इन्वेस्टर हो हमारे Premium Membership में ज़रूर एनरोल करें ताकि आप क्रिप्टो लॉसेस से बच पाएँ, ओवर ट्रेडिंग को मैनेज कर पाएँ। सिग्नल वहाँ पर शेयर किए जाएंगे, प्रॉपर आपको नॉलेज शेयर किया जाएगा, टेक्निकल चीज़ें शेयर की जाएगी, आप ट्रेड का नॉलेज आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो इंटरेस्टेड है वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.